मृत्यू भोज के पाखंड पर आधारे तंध विश्वास को भगाना होगा, भांते बुद्ध प्रकाश, तेगढ़ा से बोलता बिहार न्यूज मीडिया समबाद दाता अशोक कुमार ठाकुर की खास रिपोर्ट तेगढ़ा, बेगु सराय, विज्ञान और टेक्नोलोजी के युग में देश और बिदेश के लोग चांद पर पहुंच रही ही वहीं दूसरी और शिक्षित और अशिक्षित वरगंध विश्वास और पाखंड ताके मकर जाल में उलजते जा रही ही यह बाते समस्ती पूर रोसरा कबीर मठ के परागण में आयोजत दो दिवसिय कबीर गोश्टी समारोग को संबोधित करते हुए अलपसंख्य कायोग के पूर्व सदस्य सह साइन्स पोर सोसाइटी पटना बौध भिक्षुभनते बुद्ध प्रकाश ने कही उन्होंने घ्मोन, पाखंड एवं अंध्विश्वास पर विस्तार से प्रकाश डाला उन्होंने कहा कि पाखंड और अंध्विश्वास समाज और राष्ट्र के लिए बड़ी बाधा है इसका मूल कारण अशिक्षा, अंध्विश्वास और पाखंड अबाध है इसे दूर करने के लिए वेग्यानिक सोच एवं तार्किक ज्यान की आवश्यक्ता है उन्होंने मृत्यू भूज जैसे कुप्रथा पर करारा प्रहार करते हुए कहा कि मरने के बाद स्वर्व नरक कहीं नहीं है इस अंध्विश्वास में एक गरीग लाचार लोग श्राधकर्म के पीछे हजारों रुपे बरबाद कर देते हैं और अपने बच्चों को सही शिक्षा नहीं दे पाते ही इसलिए मृत्यू भूज जैसे अंध्विश्वास को बंद करना होगा महंते ने कहा कि संथ कबीर अंध्विश्वास और पाखंट के विरोधी थे उन्होंने लोगों को मानविय मूलिय बताए उनकी रचनाओं ने समाज में फैली कृतियों पर कड़ा प्रहार किया है अध्यक्षता समस्तिपूर रोस्रा कबीर मठ के महंत लीक नारायन दासने की कार्यक्रम में समस्तिपूर, दर्भंगा, सहरसा, अर्या और पूर्निया सहित प्रदेश के दर्जनों कबीर के महंत के अलावे भारी संख्या में लोग शामिल हुए अध्यक्रम में लोग शामिल हुए स्वागत करू को कैसे अंदिरी सवाथ मैं पढा हूँ स्वागत करू को कैसे जहां को पथ्थर को पराम गयता था धा य मैं कहना चाहता हूँ कि सरस्भ्सकेल भारत में परहा लिक्वा जपानुतिnya पूजा भरत ने मिलका क्यों सन्मान हुआ इस करमार पूजा भरत ने चेना का भी फुशित विज्ञान हुआ अब देखे आंगे दूसरा आखाते हैं ऑफिक खाली हो तो कुछ कमारे अजयर मंतर मांगजायो कि में और सुझा ज़गा कोड़ी को एक दर्चान को भी जाहिए एक दर्चान निकाल भी नपार है कबीर साहब की कबीर साहब के वाल यहां आते हैं आप बोलो मजा लेने के लिए कबीर साहब को विचार को नहीं मादू है